Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक आनुभाविक अधिगम, एक्सपीरियंशियल लर्निंग। तो कई बार एग्जाम में इस तरीके का पूछा गया है कि रोजर्स फ्राई का आनुभाविक अधिगम सिद्धांत उन्होंने कब दिया था और उन्होंने सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण उसमें कौन सा अधिगम बताया, क्योंकि रोजर्स फ्राई ने अधिगम जो है वो दो प्रकार के बताए थे, संज्ञानात्मक अधिगम और अनुभवजन्य अधिगम, जिसमें अनुभवजन्य अधिगम, अधिगम को उन्होंने बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट दी थी। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें ट्रिक से ये याद रखना है कि रोजर्स फ्राई का जो सिद्धांत है उसका क्या नाम है। ट्रिक है, हमें रोज अनुभव होता है, हमें डेली अनुभव ही होता है, तो इसी से हम याद रखेंगे रोजर्स फ्राई का आनुभाविक अधिगम। इसके साथ साथ डेविड ए कॉल्ब जो थे, इन्होंने भी इनके साथ काम किया और आनुभाविक अधिगम में इनका सहयोग किया। तो इनके प्रवर्तक कौन है आनुभाविक अधिगम के? डेविड ए कॉल्ब और रोजर्स फ्राई। तो दोनों के ही नाम आपको याद रखने हैं। अमेरिका में 1975 ईस्वी में उन्होंने ये सिद्धांत दिया। रोजर्स के अनुसार अधिगम के दो प्रकार हैं। रोजर्स के अनुसार अधिगम के कितने प्रकार हैं? संज्ञानात्मक अधिगम और अनुभवजन्य अधिगम। देखिए दोनों जो अधिगम के प्रकार इन्होंने बताए हैं तो इन्होंने इसे डिफाइन भी किया है, लेकिन इन्होंने सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट दी है अनुभवजन्य अधिगम को। चलिए देखते हैं क्या होते हैं ये। संज्ञानात्मक अधिगम यानी कुछ समय तक संज्ञान में रहना। हम जो भी कुछ अधिगम करते हैं या हम कुछ भी हम सीख रहे होते हैं, तो जिन चीज़ों को हम रटते हैं, हम अपने संज्ञान में बिठाना चाहते हैं, तो वो हमारे माइंड में कुछ समय तक ही रहता है। मान लीजिए किसी का आपको प्रवर्तक याद करना है, तो आप क्या करते हो, उन्हें याद करने की कोशिश करते हो, आप उन्हें रटते हो, तो वो हमारे संज्ञान में बैठ जाता है। नेक्स्ट है अनुभवजन्य अधिगम। अब ये होते हैं ठोस अधिगम, स्थायी अधिगम। यदि हम उनको करके देख लेते हैं या हमारे जो अनुभव हैं पहले के, उनसे हम बहुत कुछ सीख जाते हैं, उन्हें हमें बार-बार लर्न करने की जरूरत नहीं पड़ती है यदि हम उन चीजों को करके और समझकर करते हैं। तो ये जो अधिगम है अनुभवजन्य अधिगम बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये ठोस होता है और ये स्थायी होता है, लंबे टाइम तक रहता है, क्योंकि करके सीखने पर आधारित होता है और अनुभव के प्रयोग से ज्ञान क्या हो जाता है, स्थायी हो जाता है। क्योंकि कई बार हमें पता ही नहीं चलता है कि हम बहुत टाइम से उस चीज़ को सीख चुके हैं और करते भी आ रहे हैं और हमें उसे याद करने की भी जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि हमने उसे समझ लिया है। इसीलिए रटने की बजाय हर चीज़ को समझना जो है वो बहुत जरूरी होता है, वही लंबे टाइम तक रहती है। आनुभाविक अधिगम मनोवैज्ञानिक होता है, बल बालक अनुभव से ही ज्ञान करता है, क्योंकि जितना ज्यादा बालक अनुभव करता है, जितना ज्यादा करके सीखता है, तो वह उस चीज को समझता है और लंबे टाइम तक रहता है। यह अधिगम बाल केंद्रित तो होता है। रोजर्स फ्राई का जो आनुभाविक अधिगम का सिद्धांत है, इसमें अधिगम यानी सीखना जो है वो बाल केंद्रित होता है। यह बालक की रुचि का समावेश करता है, क्योंकि बालक अपनी इच्छा से यदि किसी कार्य को करता है तो उसे बहुत जल्दी वह सीख जाता है। विद्यार्थी अपनी इच्छा के अनुसार अधिगम करता है, क्योंकि देखिए एनसीएफ 2005 में भी ये कहा गया था कि अब जो शिक्षा दी जाएगी वो बाल केंद्रित दी जाएगी। उसका अर्थ यही है, बाल केंद्रित का अर्थ कि बालक को केंद्र में रखकर ही शिक्षा दी जाए, जिससे कि बालक ज्यादा से ज्यादा अधिगम करे, ज्यादा से ज्यादा अनुभव करे और वह करके देखे उस चीज को, जिससे कि वह लंबे टाइम तक उसे याद रह सके और विद्यार्थी अपनी इच्छा के अनुसार ही अधिगम कर सके। अनुभवात्मक अधिगम व्यक्तिगत सीखने की प्रक्रिया पर विचार करता है, क्योंकि व्यक्ति व्यक्ति में हर चीज अलग होती है, विभिन्नता पाई जाती है व्यक्ति विशेष में, तो हर इंसान अपने अलग अलग तरीके से सीखता है। तो सीखने की जो प्रक्रिया है उसमें व्यक्तिगत विभिन्नता भी होती है। अब देखिए, जैसा मैंने आपको बताया कि बालक को केंद्र में रखकर ही उसे सारी शिक्षा दी जाए, तो इसका अर्थ यह नहीं होता है कि बालक अपनी मर्जी चलाता है, बल्कि बालक को ध्यान में रखकर उसकी रुचि के अनुसार, उसकी आयु के अनुसार ही उसे शिक्षा दी जाती है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा अधिगम कर सके। और शिक्षक का काम केवल मार्गदर्शक का होता है, यदि वह गलत राह पर जा रहा है तो उसे वह सिखाना कि यह राह जो है वो सही नहीं है या यह वाली राह सही है, तो आपको इस पर ही कार्य करना चाहिए। लेकिन कार्य जो है वो केवल बालक को खुद ही करके देखना होता है। यही होता है अनुभवजन्य अधिगम। दूसरे जो मनोवैज्ञानिक थे रॉजर्स फ्राई के साथ डेविड ए कॉल्ब, इन्होंने अनुभवजन्य अधिगम को चार भागों में बांटा। जिस तरीके से हमने देखा रॉजर्स फ्राई ने दो भागों में बांटा और उसी तरीके से डेविड ए कॉल्ब ने चार भागों में बांटा। फर्स्ट है साक्षात अनुभव या ठोस अनुभव, जिसकी हम बात करते हैं कि जो सामने साक्षात चीज होती है उससे हम एक्सपीरियंस लेते हैं तो वो ठोस हो जाती है, स्थायी हो जाती है, वो वो जो एक्सपीरियंस होता है वो हमारे माइंड में सेट हो जाता है। सेकंड है निरीक्षण एवं सोच विचार, यानी किसी का हम ऑब्जर्वेशन करते हैं, सोच विचार करते हैं, तब भी वह अधिगम जो है वो हमारे माइंड में स्थायी हो जाता है। थर्ड है अमूर्त अवधारणा निर्माण या अमूर्त संकल्पना, यानी जो हमें चीज दिखाई नहीं दे रही है, मात्र हम कल्पना करके ही हम उस चीज को सीखना चाहते हैं, तो वह अमूर्त अवधारणा जो है वह भी अनुभवजन्य अधिगम में आती है, जिसमें काल्पनिक चीजें जो होती हैं, सोच विचार, यह व्यक्ति के माइंड में रहता है। नेक्स्ट है नवीन परिस्थितियों में परीक्षण। जब भी कोई नवीन परिस्थितियां आती हैं तो बालक उसको क्या करता है, पिछला जो अनुभव लिया होता है उसे करके देखता है, ठीक है, और जिससे कि वह चीज सीख जाता है। इसे हम एक डायग्राम के अकॉर्डिंग देखेंगे। देखिए इन चारों को आपको याद रखना है सीक्वेंस वाइज कि अनुभवजन्य अधिगम किस प्रकार होता है। ठोस अनुभव होता है, उसके बाद पर्यवेक्षण या सोच विचार होता है, फिर अमूर्त संकल्पना या निर्माण होता है, और उसके बाद नई परिस्थिति में परीक्षण होता है। देखिए यहाँ पर कुछ बच्चे जो हैं वो खेल रहे हैं, ठीक है। अब खेलते खेलते उन्होंने क्या किया, ठोस अनुभव लिया, स्थायी अनुभव लिया। इनको पता चल चुका है कि एक के ऊपर जाने पर दूसरा जो है यदि ज्यादा वेट है उसका तो वो नीचे आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से यदि इस साइड भारी वजन वाले को बैठाया जाएगा तो ये साइड ऊपर हो जाएगी। नेक्स्ट क्या करता है वो, जब उसने ठोस अनुभव ले लिया है तो वो उस चीज को पर्यवेक्षण करेगा, सोच विचार करके देखेगा, उसे वह काल्पनिक बातों में लेके आएगा, उसे वह लिखेगा, सोचेगा। नेक्स्ट, जब वह उनको सोच विचार कर लेगा तो वह अपनी अमूर्त संकल्पना का निर्माण करेगा। वह देखिए ये बच्चा जो है वो प्लानिंग कर रहा है कि यदि मैं ज्यादा चीजों को यहाँ पर सेट करूँ एक तराजू में और दूसरी चीज में कम को सेट करूँ तो जो ज्यादा वाला है वो ऊंचाई पर चला जाएगा और कम वाला नीचे पर चला जाएगा। या फिर यदि एक व्यक्ति बैठा है और उसके बराबर यदि उस सामान को दूसरे तराजू पर रख दिया जाए तो बैलेंस जो है वो बैठ सकता है। इस तरीके से वो उसने जो ठोस अनुभव लिया था उसे वह करके देख रहा है। नेक्स्ट, जब वो उसके सामने कोई नई परिस्थिति आती है तो वो उस एग्जाम्पल को इम्प्लीमेंट करता है, ठीक है। तो जो भी कुछ उसने अनुभव किया है उसको वो नई परिस्थिति में क्या करता है, परीक्षण करके देखता है। जैसे कि ये बालक जो है अब इसको इतना सारा वेट जो है वो लेके जाना है और उसने क्या किया था, पहले ठोस अनुभव ले लिया था, तो इस तरीके से भारी चीज को आगे रखकर और उसको वह ले जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से अनुभवजन्य अधिगम यह सिखाता है कि बालक जो है वो ठोस अनुभव लेकर किसी भी नई परिस्थिति में उसको इम्प्लीमेंट करता है। तो यही था अनुभवजन्य अधिगम। तो आज हमने रॉजर्स फ्राई और डेविड ए कॉल्व इन दोनों के अनुसार इन्होंने अनुभाविक अधिगम को कितने भागों में बांटा ये हमने देखा। इंपॉर्टेंट थ्योरी है, इसको भी आपको याद रखना है, एग्जाम में कई बार पूछी गई है। तो एक बार तो मुझे ही थोड़ा सा याद है कि यह पूछा गया था कि रॉजर्स के अनुसार अधिगम के कितने प्रकार हैं। तो यदि हमने थ्योरी पढ़ी है तो हम अच्छे से इसको समझ सकते हैं। मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.